हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो english point की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। तो आज की क्लास में जो क्वेश्चंस मैंने लिए हैं, ये लिए हैं अपने नॉन फाइनाइट वर्ब से रिलेटेड, और यहाँ पर हम एक्सरसाइज करेंगे इन्फिनेटिव, gerund और पार्टिसिपल्स की। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ प्ले स्टोर से english point का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम सेंटेंस लेते हैं, sentence number 1, I watched her dash and come often. आपको बताना है गोइंग, गो या फिर टू गो में से क्या प्रयोग किया जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 में। तो ये जो इन्फिनेटिव, gerund और हम जो पार्टिसिपल्स देख रहे हैं ना, ये सब आपके नॉन फाइनाइट वर्ब के अंतर्गत आते हैं, है ना। और इंग्लिश में नॉन फाइनाइट वर्ब तीन तरह की होती है, ये आपकी लिखी हुई है। इन्फिनेटिव होता है, और इन्फिनेटिव इंग्लिश में दो तरह की होती है, एक होता है आपका टू इन्फिनेटिव और एक होता है आपका बेयर इन्फिनेटिव। gerund आपका एज ए नाउन की तरह कार्य करता है और ये वर्ब में आईएनजी फॉर्म होता है, लेकिन नाउन की तरह कार्य करता है। पार्टिसिपल्स से तीन तरह के होते हैं, एक होता है आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल और परफेक्ट पार्टिसिपल। और इन सभी के बारे में ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। यदि आप लोगों ने अभी तक इन्हें नहीं देखा हो तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, या फिर आप english point के ऐप को डाउनलोड करके भी वहाँ पर देख सकते हैं। तो I watched her dash and come often में आपका राइट आंसर क्या आएगा? तो देखिए, वॉच वर्ब के बाद आपका बेयर इन्फिनेटिव फॉर्म आता है और यहाँ पर यूज किया जाएगा गो। आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि एंड वर्ब के बाद भी जो कम लगा हुआ है ना, ये भी आपकी बेयर इन्फिनेटिव है, तो यहाँ भी बेयर इन्फिनेटिव का ही प्रयोग करेंगे। तो आपका गो राइट आंसर होगा सेंटेंस नंबर 1 में। कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। सेकेंड सेंटेंस है dash easier than reading, to play, having played या फिर प्लेइंग, क्या राइट आंसर होगा? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें लिखना है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट जो भी होता है वो या तो कोई नाउन होगा या कोई प्रोनाउन बनाते हैं हम सब्जेक्ट को। तो यहाँ पर आपका जो gerund होता है ना, gerund, ये आपका एज ए नाउन की तरह कार्य करता है। यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है और then के बाद देखिए तो then के बाद यहाँ भी आपका रीडिंग, यानी कि ये भी आपका gerund ही लिखा हुआ है, और जब यहाँ पर ये gerund लिखा हुआ है तो यहाँ एज ए सब्जेक्ट के रूप में भी gerund का ही प्रयोग करेंगे। यहाँ पर राइट आंसर यूज होगा आपका playing. Playing is easier than reading, यानी कि खेलना पढ़ने से ज़्यादा सरल होता है। डिग्री है, कंपैरेटिव डिग्री आपकी लिखी हुई है और then का प्रयोग किया गया है।
नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है सेंटेंस 3 कि I found his daughter और फुल स्टॉप। यहाँ पर बताना है टू क्राई इन्फिनेटिव आएगा, क्राइंग होगा या परफेक्ट पार्टिसिपल have cried होगा। ठीक है, तो क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 में? तो यहाँ पर देखिए जो फाइंड है ना आपका, find verb, find somebody doing something होता है, तो यहाँ पर आपका आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया जाएगा और यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ये होगा आपका crying. I found his daughter crying, यानी मैंने उसकी डॉटर को रोते हुए देखा या रोते हुए पाया। नेक्स्ट आगे है सेंटेंस आपका 4। सेंटेंस नंबर 4 है she denied dash any force to get him accept his fault. अब यहाँ पर जो नॉन फाइनाइट वर्ब है ये बिल्कुल फिक्स है, आपको याद करना है कि जो डिनाई वर्ब है यानी रिफ्यूज, मना करना किसी चीज़ को, तो इसके बाद जो नेक्स्ट वर्ब आती है वो किस फॉर्म में आपकी यूज होती है, तो वो यूज होगी आपकी वर्ब में आईएनजी फॉर्म वाला स्ट्रक्चर यूज किया जाएगा। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ये होगा she denied using any force to get him accept his fault. तो राइट आंसर रहेगा यूजिंग सेंटेंस नंबर 4 में, बहुत ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है सेंटेंस 5 एंड सेंटेंस 5 में I hate dash and cheating, बहुत ही सिंपल है, टू लाई या फिर लाइंग में से क्या यूज करेंगे। यदि आप आगे देखेंगे ना तो एंड कंजंक्शन के बाद यहाँ पर क्या है, चीटिंग है ना, वर्ब में आईएनजी फॉर्म आपका लिखा हुआ है, तो यहाँ हेट के बाद भी आपका सेम स्ट्रक्चर यूज होगा और जो राइट आंसर यूज किया जाएगा ये किया जाएगा आपका lying. I hate lying and cheating, ये करेक्ट आंसर है सेंटेंस नंबर 5 में। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है सेंटेंस 6 और सेंटेंस 6 है नरेशन लिखा हुआ है, he said उसने कहा, he has given up उसने छोड़ दिया है, क्या छोड़ दिया है, to smoke, smoking, have smoked में से कौन सा राइट स्ट्रक्चर यूज किया जाएगा। गिव अप मतलब होता है किसी चीज को त्याग देना या छोड़ देना, और यहाँ पर जो करेक्ट स्ट्रक्चर आएगा वो याद कर लो कि यहाँ पर जो स्ट्रक्चर आएगा वो आएगा, आप ऐसे याद कर सकते हो, मान लो कि आपका अप प्रपोजिशन लिखा हुआ है, किसी भी प्रपोजिशन के बाद जब भी आप कोई भी वर्ब का फॉर्म लिखेंगे तो वो आपका आईएनजी फॉर्म यूज किया जाएगा। तो यहाँ पर क्या यूज करना है आपको, स्मोकिंग।
कि he has given up smoking, यानी उसने सिगरेट पीना छोड़ दिया है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, और ये है सेंटेंस 7। सेंटेंस 7 है I remember dash her in the park, I remember seeing her in the park या to see her in the park, क्या यूज करना है बताइए। तो यहाँ भी आपको याद रखना है कि जब भी कभी सेंटेंस में आपको रिमेंबर वर्ब मिले ना, इसके बाद आपका वर्ब में आईएनजी फॉर्म वाला स्ट्रक्चर आपको यूज करना है। बट ऐसी भी कुछ वर्ब आपको इंग्लिश में मिल जाएंगी जिनके बाद इन्फिनेटिव और gerund दोनों आपके स्ट्रक्चर यूज किए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर यूज होगा ये होगा seeing. I remember seeing her in the park, तो सीइंग का यूज किया जाएगा सेंटेंस 7 में। नेक्स्ट सेंटेंस है sentence number 1, she stopped dash others, यानी उसने वह स्टॉप हो गई दूसरों को एडवाइस देते देते। To advise, advising, had advised में से क्या प्रयोग करना है। तो आप ऐसे याद कर सकते हो, स्टॉप डूइंग समथिंग होता है, स्टॉप डूइंग समथिंग यानी स्टॉप के बाद आपका जो स्ट्रक्चर यूज किया जाता है वो किया जाता है वर्ब में आईएनजी फॉर्म वाला। तो यहाँ पर वर्ब कौन सी यूज होगी, यहाँ पर वर्ब आपकी यूज की जाएगी एडवाइजिंग। ये राइट आंसर होगा सेंटेंस नंबर 8 में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सेंटेंस 9 कि they want us, वे हमसे चाहते हैं, for the girls to arrive, यानी वे हमसे ये चाहते हैं कि लड़कियां आने का इंतजार करें, गर्ल्स का इंतजार करें। तो वेटिंग या टू वेट, इन्फिनेटिव या gerund में से क्या प्रयोग करना है बताइए। तो want somebody to do something होता है, want somebody to do something यानी कि वांट के बाद आपका एक ऑब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आपका टू इन्फिनेटिव का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर क्या लिखना है आपको, they want us to wait for the girls to arrive, infinitive use करेंगे। और ध्यान रहे इन्फिनेटिव वर्ब दो तरह की होती है, एक होता है आपका टू इन्फिनेटिव और एक होता है आपका बेयर इन्फिनेटिव। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सेंटेंस नंबर है आपका 10। सेंटेंस 10 में है dash many times he doesn't want to try again now, और फेलिंग, फेल्ड, हैविंग फेल्ड में से क्या प्रयोग करना है सेंटेंस नंबर 10। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका परफेक्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करेंगे। तो हैविंग फेल्ड यानी कई बार फेल्ड होने के बाद, कई बार फेल्ड होने के बाद ही doesn't want to try again now, अब वो फिर से ट्राई नहीं करना चाहते। ये परफेक्ट पार्टिसिपल का स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है सेंटेंस 11। सेंटेंस 11 है that she was early, she went to meet her friend. To know, having know या नोइंग, क्या लिखा है बताइए। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आपका इन्फिनेटिव नहीं आएगा, यहाँ पर करेक्ट आंसर यूज किया जाएगा नोइंग that, जानते हुए कि she was early, वह जल्दी थी, she went to meet her friend. Knowing का यूज करेंगे सेंटेंस नंबर 11 में। नेक्स्ट है sentence 12, the book dash on the chair is mine. Clause लिखा हुआ है, the book लाई या फिर लाइंग, किताब जो चेयर पर पड़ी हुई है मेरी है। क्या यूज होना है यहाँ पर? तो यहाँ पर यूज करेंगे आप लाइंग। इसका मीनिंग क्या निकलेगा? इसका मीनिंग इस तरह से निकलेगा, the book which is lying on the chair, which is lying on the chair, जो चेयर पर पड़ी हुई है, is mine, वह है मेरी है। क्लॉज लिखा हुआ है, रिलेटिव क्लॉज है। और आगे देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। सेंटेंस नंबर है आपका 13। सेंटेंस नंबर 13 में है please excuse my dash early today, excuse my leave, left या फिर लीविंग। तो बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर बता देता हूँ। माई क्या है आपका? माई है आपका डिटर्मिनर, पजेसिव केस है, और किसी भी पजेसिव केस के बाद यदि आपको वर्ब का फॉर्म फिल करना है तो वो gerund फॉर्म में आएगा, यानी कि वर्ब में आईएनजी फॉर्म लगाएंगे, एज ए नाउन के रूप में यहाँ पर ये कार्य करेगा। तो ये हो जाएगा आपका my leaving early, please excuse my leaving early today, sentence number 13 में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है sentence 14, she disliked my dash on Sunday, my work या वर्किंग। तो यहाँ भी देखिए माई आपका पजेसिव केस है और पजेसिव केस के बाद आता है नाउन, और नाउन क्या बनाता है? नाउन बनाता है आपका gerund. तो वर्ब में आईएनजी फॉर्म लगाइए, एज ए gerund की तरह कार्य करेगा और ये नाउन बन जाएगा। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर working, she disliked my working on Sunday. Next है sentence 15, out of the window she saw a strange creature. Looked, looking या हैविंग लुक्ड, क्या यूज करेंगे बताएं। तो क्या होगा राइट आंसर? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ये होगा आपका looking out of the window she saw a strange creature, उसने एक स्ट्रेंज क्रिएचर को देखा। तो आज की क्लास में इतना ही। I hope class आपको अच्छी लगी होगी। स्कोर आप बता सकते हैं कि आज की क्लास में टोटल स्कोर आपका कितना हुआ है 15 सेंटेंसेज में।
यदि कोई भी आपको डाउट हो तो आप नीचे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और यदि आप बैच ज्वाइन करना चाहें तो english point का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। वहाँ पर आपको नोट्स, PDF, online batches सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी। मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। Thank you, thank you watching.